आ, सभी सेक्टर्स हरे निशान में कारोबार कर रहे हैं, लेकिन निफ्टी आईटी इंडेक्स पर फोकस करेंगे। आधे परसेंट की तेजी यहाँ पर भी है, लेकिन कुछ स्टॉक्स जो लाल निशान में है उसमें से एक है Coforge, डेढ़ परसेंट की गिरावट के साथ टॉप लूजर्स में शामिल है निफ्टी आईटी इंडेक्स के। और इसी के साथ Mphasis और परसिस्टेंट सिस्टम्स, इन दोनों स्टॉक्स में भी आधे से डेढ़ परसेंट की गिरावट आज के ट्रेडिंग सेशन में दिखी है। राजेश, क्या राय रहेगी इन तीनों ही आईटी सेक्टर के स्टॉक्स पर, Coforge, Mphasis और परसिस्टेंट सिस्टम्स? बाजार में तेजी के बावजूद इन तीनों स्टॉक्स में आज गिरावट दिखी है।
देखिए, Coforge का चार्ट देखेंगे तो यस डेफिनेटली एक परसेंट डाउन है, बट ओवरऑल इसका अगर आप ट्रेंड देखें लास्ट कुछ हफ्तों से तो ये आउट परफॉर्मर रहा, रहा है। आज कहीं ना कहीं प्रॉफिट बुकिंग है, ये प्रॉफिट बुकिंग में भी थोड़ा सा और कंटिन्यू हो सकता है, बट 7450, 7500 के आसपास काफी अच्छा सपोर्ट है। स्टॉक में जब भी डिप आता है 20 डे ईएमए पे सपोर्ट लेता है, तो 7450, 7500 काफी अच्छा सपोर्ट है। हायर लेवल्स पे आप अगर देखें तो 7800 और 7950 का रेजिस्टेंस है। दूसरा अगर आप स्टॉक देखें Mphasis, तो Mphasis में कोई मेजर ट्रैक्शन हमें देखने को नहीं मिल रहा है, एक सीमित दायरे में लास्ट कुछ हफ्तों से ट्रेड कर रहा है। ऑन द लोअर साइड अगर आप देखें तो 2950 का सपोर्ट है और 3150 का रेजिस्टेंस है। तो जब तक ये रेंज ब्रेक नहीं करता तब तक ये जो स्टॉक है एक ही रेंज में ट्रेड होता रहेगा। तो Mphasis से फिलहाल थोड़ा सा वेट एंड वॉच रहेगा। थर्ड स्टॉक जो है वो परसिस्टेंट है, सिमिलर टू Coforge, ये भी इसका जो ओवरऑल ट्रेंड अगर आप देखें तो पॉजिटिव है। हालांकि आज थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग है बट ओवरऑल ट्रेंड पॉजिटिव है। कोई भी फर्दर डिप हमें देखने को मिलता है तो वो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी रहेगी स्टॉक के लिए। अगर आप देखें तो सपोर्ट बन रहा है अराउंड 5400 के आसपास और ऊपर के लेवल्स पे अगर आप देखें तो 6000 का रेजिस्टेंस है। आईटी स्पेस से अगर आप देखें तो Tech Mahindra, TCS और Wipro, ये जो फ्रंटलाइन काउंटर्स है वो काफी अच्छे चार्ट स्ट्रक्चर बन रहा है। तो अगर किसी को फ्रेश पोजीशंस बनानी होंगी तो ये तीन स्टॉक्स में बना सकते हैं।
तो ये है राय आईटी स्टॉक्स पर इस वक्त नजरिया आता हुआ, और अहम स्टॉक का जहां पर रणनीति आप आगे लेकर चल सकते हैं वो भी राजेश जी ने आपके सामने रखी। चलिए राजेश जी हमारे साथ लगातार बने हुए हैं। ज़रा Amara Raja एक बार देखिए राजेश, लगभग सात परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है। और जब Amara Raja की चर्चा हम कर रहे हैं तो एक्साइड इंडस्ट्री की भी चर्चा बनती है, यहाँ पर भी साढ़े तीन परसेंट ऊपर हमें स्टॉक जाता हुआ नजर आ रहा है। Exide Industries, जरा सबसे पहले एक्साइड इंडस्ट्री पर राय दीजिए और उसके बाद Amara Raja को भी अपने रडार में शामिल कीजिए। इन दोनों स्टॉक्स पे आपकी रणनीति क्या होगी हम जानना चाहेंगे।
देखिए Exide Industries का चार्ट अगर देखें तो डेली चार्ट में एग्जैक्टली 200 डीएमए पे सपोर्ट ले रहा है। फ्राइडे के दिन 200 डीएमए टच किया था, आज वहां पे वापस टच करके बाउंस कर रहा है और ऑलमोस्ट फ्राइडे के फ्राइडे के जो लॉ मतलब जो हमने लूज किया था वो पूरा रिकवर हो चुका है। तो कहीं ना कहीं सपोर्ट से बाउंस कर रहा है। इस सपोर्ट का जो स्टॉप लॉस होगा वो 450 का रहेगा एंड यहाँ से स्टॉक बाउंस करता है तो 480, 490 के लेवल्स भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो स्टॉक काफी अच्छे सपोर्ट पे पॉजिटिव डाइवर्जेंस है, तो यहाँ पे पॉजिटिव व्यू रख सकते हैं फॉर द 480, 490 टारगेट्स। दूसरा जो काउंटर है वो है Amara Raja बैटरी, Amara Raja. तो आप देखिए ये भी 200 डीएमए से बाउंस कर रहा है और काफी अच्छा वॉल्यूम्स और आरएसआई में एक पॉजिटिव सिग्नल देखने को मिल रहा है। हालांकि रिसेंट टाइम्स में एक अंडर परफॉर्मर रहा है, बट एक सपोर्ट से बाउंस कर रहा है तो पॉजिटिव बायस रख सकते हैं। नियर टर्म में आप एक्सपेक्ट कीजिए 1420 और 1440 के टारगेट्स। नीचे में अगर आप देखें तो 1270 के आसपास काफी अच्छा बेस स्टॉक में बन रहा है।
ये है राय दोनों ही स्टॉक पर, दोनों पे स्टॉक पर बुलिश नजरिया फिलहाल यहाँ पर आता हुआ, लेकिन रणनीति जो है वो आपको थोड़ी खास तरीके से बनानी होगी। चलिए बढ़ते हैं आगे। पावर सेक्टर को जरा फोकस में लाइए राजेश जी, और उसमें भी NTPC पर सबसे पहले राय दीजिएगा और बाकी स्टॉक्स भी आपके रडार पे जो हैं उन पर भी राय दीजिए, लेकिन NTPC को जरा रिव्यू कीजिए सबसे पहले।
देखिए NTPC जो है अपने सितंबर के लोस के आसपास आ चुका है। यहाँ पे 89 ईएमए का भी सपोर्ट है। हालांकि कोई मेजर ट्रैक्शन नहीं है, 1% ही अप है, बट यहाँ पे अगर प्राइसेस ऐसे ही क्लोज देते हैं अराउंड 404, 400 के ऊपर, तो यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है वापस टुवर्ड्स 415, 418 के आसपास। नीचे में अगर आप देखें तो 395 का एक सपोर्ट है, वो अगर ब्रेक करता है तो जो रिसेंट करेक्शन हमने देखा था वो कंटिन्यू हो सकता है। तो क्लोजिंग बेसिस पे 400, 404 ये क्रूशियल रहेगा। यहाँ पे अगर हम क्लोज देते तो यहाँ से भी फर्दर बाउंस बैक हमें देखने को मिल सकता है। पावर क्षेत्र से अगर हम देखें तो टाटा पावर काफी बढ़िया लग रहा है। एग्जैक्टली 200 डीए डीएमए पे सपोर्ट ले रहा है और एक हैमर और एक इनसाइड बार कैंडलस्टिक फॉर्मेशन हमें देखने को मिल रहा है। टाटा पावर जनरली अगर आप देखें इस चार्ट स्ट्रक्चर को तो नीचे में 410, 415 के आसपास हमेशा सपोर्ट लेता है, हायर लेवल्स पे 470, 480 के आसपास रेजिस्टेंस लेता है, तो ये रेंज में ही ट्रेड करता है। अभी लो रेंज से बाउंस कर रहा है तो एक्सपेक्ट कर रहे हैं वापस 450, 460 मूव हम आपको देखने को मिल सकता, मिल सकता है। काउंटर थोड़ा सा स्लो मूविंग है, बट ये पॉजिटिव बायस रख सकते हैं।
बिल्कुल, तो ये राय पावर शेयरों पर। इसके अलावा आरवीएनएल को कुछ नए ऑर्डर्स मिले हैं, अभी अभी न्यूज़ आई है। स्टॉक में करीब ढाई परसेंट की तेज़ी, सुबह से ही स्टॉक हरे निशान में था, लेकिन अब करीब ढाई परसेंट की तेज़ी के साथ स्टॉक कारोबार कर रहा है। 190 करोड़ के नए ऑर्डर्स के लिए लोएस्ट बिडर नियुक्त हुई है कंपनी। रेलवे के तरफ से कुछ नए ऑर्डर्स आते हुए दिख सकते हैं, जिसके चलते ढाई परसेंट की तेज़ी यहाँ पर दिखी है। राजेश, क्या राय रहेगी आरवीएनएल और आरवीएनएल के अलावा और कोई रेलवे एंसिलरी कंपनी जहां पर आपको लगता है कि फ्रेश पोजीशंस लिए जा सकते हैं?
देखिए आरवीएनएल का अगर हम जुलाई का प्राइस मूवमेंट देखें तो यहीं पे ट्रेड कर रहा था 410 415 के आसपास। वहां से एक स्ट्रॉन्ग रैली हुई थी जो 600 लेवल्स तक गई थी, तो 415 से 600 अभी एग्जैक्टली उसी लेवल्स पे है। वॉल्यूम स्ट्रक्चर उतने स्ट्रॉन्ग नहीं है बट सपोर्ट पे है, और अगर ये सपोर्ट होल्ड करता है 415 के आसपास तो यहाँ से एक बाउंस बैक आ सकता है। जो इसका 200 डे मूविंग एवरेज है उसका भी सपोर्ट है। हायर लेवल्स पे आप देखिए नेक्स्ट रेजिस्टेंस जो आ रहा है वो 480 के आसपास है, तो डेफिनेटली काफी अच्छे सपोर्ट्स पे है, तो बाय किया जा सकता है। मेरा जो काउंटर फेवरेट है वो है टीटागढ़, टीटागढ़ वैगन, 1140 के आसपास आ, जो है ट्रेड कर रहा है और यहाँ पे एक बेस बन रहा है। वॉल्यूम भी अगर आप देखें तो लास्ट कुछ हफ्तों से एक बेस बन रहा है वॉल्यूम के साथ। एक्सपेक्ट करो यहाँ से एक अच्छा खासा मूव Titagarh वैगन, Titagarh Rail में आ सकता है। पॉसिबली यहाँ से जो मूव है वो 1400 के आसपास हो सकता है। नीचे में आप देखें तो 1000 लेवल्स के आसपास स्टॉक के लिए काफी अच्छा सपोर्ट बन रहा है।
बिल्कुल, तो ये राय Titagarh Rail पर। इसी के साथ आरवीएनएल की भी हमने बात की, स्टॉक को नए ऑर्डर्स मिले हैं जिसके चलते ढाई परसेंट की तेजी यहाँ पर दिखी है। इस बीच कुछ मेटल शेयरों पर फोकस करते हैं। निफ्टी मेटल इंडेक्स भी टॉप गेनर्स में शामिल है, ढाई परसेंट की तेजी यहाँ पर दिखी है और हिंदुस्तान कॉपर करीब सात परसेंट ऊपर, एनएमडीसी और सेल में भी साढ़े तीन से साढ़े चार परसेंट की तेजी दिखी है। राजेश, मेटल सेक्टर से कोई स्टॉक जहां पर आपको लगता है कि फ्रेश पोजीशंस लिए जा सके और इन पर्टिकुलर हिंदुस्तान कॉपर सात परसेंट की तेजी के बाद अगर किसी के पास ऑलरेडी पोजीशंस है तो क्या रणनीति बनानी चाहिए?
देखिए हिंदुस्तान कॉपर लास्ट वीक हमने देखा था कि 280 का एक अच्छा खासा सपोर्ट था, उसके नीचे ब्रेक किया था और तो जो मेन सपोर्ट था वो ब्रेक किया है। उस सपोर्ट को ब्रेक करने के बाद वापस उस सपोर्ट के ऊपर एक काफी अच्छे वॉल्यूम है, एक अच्छे कैंडल स्टिक के साथ रिकवर कर रहा है। तो कहीं ना कहीं जो आ, कल आ, ला फ्राइडे को जिन्होंने एग्जिट किया होगा तो वो पैनिक में एग्जिट किया था एंड यहाँ से वापस स्टॉक रिवर्स कर रहा है। वापस जो है 280 का स्टॉप लॉस रखिए। हाई साइड में अगर आप अगर देखें तो 310 315 जो है वो एक नियर टर्म टारगेट एक्सपेक्ट आप कर सकते हैं।
मेटल्स में से जो फेवरेट काउंटर है वो है नालको नेशनल एल्यूमिनियम। ये स्टॉक पर अगर आप देखें तो ये जो पूरा रिसेंट में जो फॉल आया था तो नालको में मेजर कोई वीकनेस हमें देखने को नहीं मिली थी। इनफैक्ट हायर लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है एंड जब भी मार्केट में रिबाउंड आता है तो ये काउंटर सबसे अच्छा परफॉर्म करता है। तो नालको में पॉजिटिव व्यू रखे, यहाँ से नालको जो है पॉसिबली 245, 250 भी जा सकता है। 210 के आसपास इसका 20 डे मूविंग एवरेज है, तो 210 के नीचे स्टॉप लॉस रखिए एंड ऊपर में प्रॉफिट बुक करते रहिए।